दोस्तों, बहुत से लोगों को सुबह उठते ही पेट में गैस, डकार, पेट में गर्मी और बदहजमी शुरू हो जाती है और इसकी वजह से सारा दिन उनका कोई भी काम करने का मन नहीं करता, क्योंकि गैस दिमाग पर चढ़ जाती है, सर पर चढ़ जाती है। इसकी वजह से कई लोगों का बीपी भी बढ़ जाता है। शरीर पूरे दिन सुस्त रहता है और धीरे धीरे शरीर में कमजोरी आनी शुरू हो जाती है। खासकर अनिंद्रा, रात को नींद सही तरीके से नहीं आ पाती। वैसे दिक्कतें दोस्तों गलत खाने पीने की आदत की वजह से होती है। बेतरतीब कुछ भी खा लेना, सही समय पर भोजन नहीं करना या फिर खाना स्किप कर देना, जंक फूड खाना या तेज मिर्च मसाला वाला खाना खाना, इसकी वजह से पेट में अपच, एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम होती है। इस तरह की दिक्कतें आपको होंगी तो खाना भी ठीक से नहीं पचेगा और खाना ठीक से नहीं पचेगा तो शरीर को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगी, तो शरीर कमजोर होने लगेगा। साथ ही कमजोरी के अलावा बहुत से पेट के रोग और हड्डियों से जुड़ी बहुत सी बीमारियां होने लगती है। तो अगर आपको भी कब्ज, गैस, एसिडिटी, सीने में जलन, पेट फूलने की प्रॉब्लम है तो इसका इलाज आपको जल्द से जल्द करना चाहिए। तो आज इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही पावरफुल घरेलू उपाय लेकर आया हूं, जिसके इस्तेमाल से आप इन सारी समस्याओं को जड़ से खत्म कर सकते हो। चलिए देखते हैं इस उपाय में क्या है। दोस्तों, इसके लिए क्या करना है कि पुदीने की, देखिए इस तरह की पुदीने की पत्तियां होती है, 10 से 12 पत्तियां लेना है और इन पत्तियों को हमाम दस्ते में पीस लेना है इस तरीके से। इसके बाद आप आधा नींबू का रस ले लीजिए, एक गिलास पानी में इन चीजों को मिक्स कर देना है, फिर इन चीजों को अच्छे से मिला लेना है। बस आपको इतना ही करना है। इस पानी को ना गर्म करना है और ना ही ठंडा करना है। आपका ये घरेलू उपाय बनकर तैयार है। इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है। जैसे आप सुबह खाली पेट पानी पीते हैं, उसकी जगह इस घरेलू उपाय का सेवन करना है, लेकिन ध्यान रखना है कि खाली पेट ही इसका लेना है। इसके पहले ही दिन के सेवन से आपको इसका असर देखने को मिलेगा। आपके पेट में गैस, एसिडिटी, खट्टी डकार, बदहजमी की प्रॉब्लम कम होने लग जाएगी और लगातार लेने से जड़ से भी खत्म हो जाएगी। जी हाँ, जिनको भी पेट में गर्मी, शरीर में गर्मी है, उनके लिए रामबाण इलाज है। दोस्तों, साथ ही ये पेट की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है, जो काफी समय से पेट में गंदा खाना पड़ा रहता है। गैस बनने की वजह से पेट काफी खराब हो जाता है, तो यह उपाय उनके पेट को आराम देगा, पेट में जान डाल देगा। जी हाँ, इसके अंदर फॉलेट होता है जो शरीर में खून की कमी से होने वाली बीमारी में काम आता है, दिमाग को रिलैक्स करता है। इसके अलावा इस उपाय में विटामिन ई होता है जो आंखों से रिलेटेड बीमारियों को ठीक करता है। साथ ही इसके अंदर फाइबर होता है जो खाने को बहुत अच्छे से पचाने का काम करता है। कहने का मतलब यह है कि इसके सेवन से आपके पेट से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम्स जड़ से खत्म हो जाते हैं। तो इसका सेवन आपको लगातार कम से कम एक महीने तक करना है। करके देखना दोस्तों। आप चाहें तो एक उपाय और कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, रात को तांबे के गिलास में पानी भरकर रख देना है। चलिए अब इस रेमेडी को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी पुदीने के पत्ते की। तो हम यहाँ पर एक मुट्ठी पुदीने के पत्ते को हमाम दस्ते में पीस लेंगे।
दूसरी चीज आपको जो लेनी है वो है जीरे का पाउडर। इसके लिए आपको क्या करना है, जीरे को तवे पर हल्का भून लेना है और इतना ही भूनना है जिससे इसके अंदर जो नमी है, मॉइस्चर है, वो निकल जाए और इसे पीसकर पाउडर तैयार कर लेना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि पीसा हुआ पुदीना मैंने निकाल लिया है। यहाँ पर आपको क्या करना है, एक चम्मच की मात्रा में इस पुदीने के पेस्ट को एक कप पानी में डाल देना है। यह पुदीने का पत्ता डाइजेशन को बेहतर बनाती है। दोस्तों ये वही पानी है जिसे हमने रात को, तांबे का जो पानी होता है दोस्तों, ये पेट के लिए अमृत के समान काम करता है, तो इसलिए आप तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी का ही इस्तेमाल कीजिए। अब आपको दो चुटकी की मात्रा में जीरे के पाउडर को लेना है और इस पानी को ऐड कर देना है। जीरे का पाउडर दोस्तों मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जिन लोगों को खट्टे डकार आने की प्रॉब्लम होती है उनके लिए यह बहुत ही अच्छा होता है। मोटापे को कम करने में बहुत हेल्प करेगा। दोस्तों ये मोटापे से खासकर महिलाएं ज़्यादा परेशान होती है और ये जो रेमेडी है दोस्तों, इसे लेने से आपकी कैलोरी बहुत ही जल्दी बर्न होगी, जिससे आपका मोटापा जल्दी कम होगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर लेना है आधा कटा हुआ नींबू। इस नींबू को पानी में निचोड़ लेना है और पेट की ठंडक के लिए नींबू बहुत अच्छा होता है। साथ ही यह गैस एसिडिटी को दूर करने में बहुत फायदेमंद है। जिनको खट्टी डकारें आती हैं, जिनका जी मिचलाता है, उनके लिए भी ये नींबू का रस अच्छा होता है। और दोस्तों पुदीना आपके शरीर में डाइजेस्ट तब तक नहीं होगा जब तक आप इसमें नींबू का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो इसलिए पुदीना और नींबू की बहुत ही अच्छी दोस्ती होती है। अब आपको आखिरी चीज़ जो इसमें लेनी है वह है दोस्तों त्रिफला चूर्ण। लगभग एक चम्मच की मात्रा में आपको त्रिफला चूर्ण ले लेना है और इसमें ऐड कर देना है। अब इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। चलिए जानते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना आपको। दोस्तों इस घरेलू उपाय का इस्तेमाल आपको रात को सोने से पहले करना है और वीक में तीन दिन करना है और एक दिन का गैप देकर दूसरे दिन लेना है और ऐसा आपको तीन महीने ही करना है, ज़्यादा नहीं करने। बहुत ही इफेक्टिव और पावरफुल उपाय है दोस्तों। ये आपकी एसिडिटी, गैस की प्रॉब्लम, खट्टी डकार, सीने में जलन की प्रॉब्लम को जड़ से खत्म कर देगा और खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट होगा। तो इस रेमेडी को जरूर फॉलो कीजिए, लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम या फिर बुखार हो तो इस रेमेडी को फॉलो ना करें। और अभी ठंड का मौसम है, इसकी तासीर ठंडी है, बाकी लोग इसे ले सकते हैं, ऐसा कोई नुकसान नहीं है। तो ये वीडियो जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट्स कर बताना और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाना। तो अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर से हाजिर होता हूँ दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखना।